अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो एक्चुअली जो ये मेरी चैनल है, मैं इस पे जो कॉलेज सेमेस्टर्स होते हैं, first second fifth sixth semester जो भी कॉलेज में होते हैं, मैं उनके रिलेटेड जो भी कुछ सब्जेक्ट्स होते हैं, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, कभी कभी मैं कुछ लेक्चर्स अपलोड करता हूँ। लेकिन आज मैंने JKSSB जो VLW panchayat secretary का रिक्रूटमेंट निकला है, उसमें जो Reasoning का पोर्शन आता है, तो उसमें मैंने कुछ ऐसे मतलब टॉपिक्स देखे जो मतलब थोड़ा मुझे डिफरेंट लगे, मतलब जो आज तक शायद JKSSB ने कभी नहीं रखे थे सिलेबस में। तो ये जो कुछ 5-6 टॉपिक्स है, मैं आप इनको ऐसे मतलब पढ़ाऊँगा। तो मैं आगे भी कोशिश करूँगा अगर मुझे टाइम मिला तो, लेकिन जो भी इसमें जो मतलब टॉपिक डिफरेंट है वो मैं आपको ऐसे क्लियर करूँगा, आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपको एक ही वीडियो में मतलब एक एक जो टॉपिक है उसको एक एक वीडियो में क्लियर करूँगा, तो आपको सब कुछ समझ आ जाएगा। आप मतलब देखना, जो पूरी वीडियो देखना, उसके बाद फिर मुझे बोलना। देखिए, ये जो यूनिट है, टॉपिक है, इसका नाम है classification of centre codes roll numbers. देखिए, इसमें आपको कैसे क्वेश्चन्स आएंगे। आपको मतलब एक स्क्वायर बॉक्स दिया गया होगा, उसमें कुछ Roll numbers दिए होंगे रोज एंड कॉलम्स में, पिन कोड्स दिए होंगे, या कुछ भी मतलब कंट्री कोड दिया होगा, मोबाइल कोड दिया होगा, state code, roll number, whatever जो भी दिया होगा। आपको उन मतलब नंबर्स को एनालाइज करना है और उसमें कुछ प्रॉब्लम आपको आइडेंटिफाई करनी होगी। टिप्स क्या आपको याद रखने हैं इसमें, आपको एक नंबर दिया जाएगा, उस नंबर को आपको दो पार्ट्स में डिवाइड करना है। यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, मैंने एक प्लेन शीट रखा था यहाँ पे, एक सेकंड। <clears throat> देखिए मैंने आपको क्या बोला, आपको यहाँ पे एक सेकंड, मैंने आपको क्या बोला, आपको एक नंबर को दो पार्ट्स में डिवाइड करना है। सपोज देखिए यहाँ पे आपका नंबर है 90421। देखिए इसमें आपको ये पता है, ये होता है लेफ्ट इस साइड से और ये होता है राइट। आपको ये सब पता है, जो अल्फ़ाबेटिक्स Reasoning है उसमें आपको शायद पढ़ा होगा। इस साइड से होता है लेफ्ट, इस साइड से राइट। सपोज ये जो मतलब नॉर्थ डायरेक्शन है, आपको ये पता है जब हम <clears throat> इस तरफ देखते हैं, आगे की तरफ देखते हैं, हमारा राइट इस साइड होता है और लेफ्ट इस साइड होता है, ये आपको पता होगा। तो यहाँ आपको जो भी मतलब लेफ्ट के दो डिजिट्स होंगे ये वाले, इनको आपको ये रहे आपका सेंटर कोड, ये होता है आपका सेंटर कोड, मतलब ये सेंटर कोड होगा आपका, एक्सचेंज नंबर होगा, कंट्री कोड होगा, वाट एवर जो भी होगा। और जो इस साइड से होगा ये वाला, जो ये 421 है, ये मतलब 3 भी हो सकते हैं, 4 भी, 2 भी, 5 भी, इन मतलब ये जितने भी होंगे आपको इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, खाली सेंटर कोड होगा दो नंबर्स का, ठीक है। तो यहाँ पे जो 421 है ये होगा आपका एनरोलमेंट नंबर। जैसे मतलब आपका Roll नंबर होता है ना, जब भी आप मतलब जो भी है, जब भी आप मतलब यूनिवर्सिटी में कोई एग्ज़ाम देते हो, सेमी कॉलेज में जाते हो, आपका कुछ Roll नंबर होता है। सपोज यही आपका Roll नंबर है 90421। ये जो 90 है ये आपका सेंटर कोड रहेगा, मतलब ये आपका सेंटर कोड जहां आपका एग्ज़ाम होगा, और ये होगा आपका, ये वाला होगा आपका Roll नंबर, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्लियर हुआ होगा।
मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा था। देखिए अब आपको यहाँ पे मतलब ऐसे जब आपका क्वेश्चन आएगा, एक दो आएंगे शायद इस टॉपिक से क्वेश्चन, क्योंकि ये नया टॉपिक है तो उम्मीद है कि इससे एक दो क्वेश्चन आएंगे। तो यहाँ पे आपको ऐसे ही एक बॉक्स दिया गया होगा, रोज एंड कॉलम्स में कुछ नंबर्स दिए होंगे, ये Roll numbers भी हो सकते हैं, सेंटर कोड्स भी हो सकते हैं, पिन कोड, कंट्री कोड जो भी दिया होगा, एक्सचेंज नंबर जो भी दिया होगा। तो फिर आपको नीचे कुछ क्वेश्चन दिए होंगे। मैंने क्या कोशिश की है, मैंने मतलब आपको एक ही मतलब यहाँ से दो तीन क्वेश्चन निकाले, क्योंकि बार बार आपको मैं बॉक्स नहीं बना सकता क्योंकि थोड़ा टाइम लगता है, फिर वीडियो भी ज़्यादा बड़ी बन जाती है। लेकिन आपको इसी से सब कुछ समझ आएगा, आपको किस तरह से क्वेश्चन आएंगे और आपको किन चीज़ों का ख्याल रखना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन है ये दिया गया है, which of the following has highest centre code. देखिए मैंने आपको क्या बोला, जो भी लेफ्ट साइड में आएगा, लेफ्ट साइड के दो होंगे आपका centre code, pin code, country code, exchange number, ये मतलब एक ही है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर सेंटर कोड की बात की गई है। देखिए which of the following has highest centre code. देखिए आपको सब कुछ पढ़ना है। देखिए यहाँ पे 63 है, एक सेकंड ये थोड़ा बड़ा हो गया है। देखिए यहाँ पे है 63, यहाँ पे है 35, यहाँ पे है 63, यहाँ पे 90 61, यहाँ पे 63 93 35 63 35, ये मतलब ये सेंटर कोड से दो दो जो यहाँ पे है दो दो, ये सेंटर कोड से सबके, ठीक है। यहाँ पर आपको बताना है which of the following है मतलब हाईएस्ट सेंटर कोड किसका है। देखिए ये तो मतलब जनरली बात है, जब आप पढ़ोगे आपको पता समझ आएगा कि जो सबसे बड़ा यहाँ पे सेंटर कोड है मतलब जो हाईएस्ट नंबर है वो है 93। अब आप बोलोगे मतलब डी पार्ट इसका आंसर है। अब आप बोलोगे यहाँ से 97 है, मतलब हाईएस्ट सेंटर कोड ऑप्शन में दिया गया है, इसलिए मैंने यहाँ पे 97 भी रखा, लेकिन ऊपर जो बॉक्स दिया गया है इसमें 97 नहीं है। तो ये रहा आपका फर्स्ट क्वेश्चन, होप आपको समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर 2 क्या दिया गया है, which of the following centre has highest serial number. देखिए सीरियल नंबर क्या होता है, सीरियल नंबर मतलब एनरोलमेंट नंबर हो सकता है, आपका Roll नंबर होता है, आपका Roll नंबर हो सकता है जो मतलब सपोज मैं आपको एग्जांपल दूंगा, जैसे मतलब हाँ जैसे अनंतनाग का आता है, जब जो भी गाड़ी का नंबर होता है JK03L मतलब what ever फिर नंबर होगा 2217 सपोज JK, इसमें क्या होगा ये मतलब स्टेट कोड होगा और जो बाकी है ये मतलब गाड़ी का नंबर होगा। इसी तरह से आपको समझना है, मतलब जो गाड़ी का नंबर है वही है सीरियल नंबर, ठीक है। यहाँ पर बताया गया है कि सेंटर कोड में सबसे ज़्यादा मतलब सबसे बड़ा सीरियल नंबर है, मतलब सबसे बड़ा नंबर किस सेंटर कोड में है। देखिए सेंटर कोड आपको काउंट नहीं करना है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पर सीरियल नंबर की बात की गई है, ठीक है। यहाँ पर आपको देखना है सेंटर कोड में जो सबसे देखो 35 आपका ये यहाँ पर आपको ये बताऊंगा, एक सेकंड। देखिए यहाँ पर 35 है आपका सेंटर कोड, ये आपको काउंट नहीं करना है, आप पूरी टेबल पढ़ो। देखिए यहाँ पर है 222 012 087 862 222 412 198 146, ऐसे ही आपको देखना है। लेकिन जब आप पूरा पढ़ोगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा जो ये 999 है ये सबसे बड़ा सीरियल नंबर है इस सेंटर कोड का। मतलब आपका जो क्वेश्चन नंबर 2 है इसका आपका सी ऑप्शन करेक्ट है। मतलब जो 35 सेंटर कोड है इसी में सबसे बड़ा सीरियल नंबर है आपका, ठीक है। मतलब 35 आपका सेंटर कोड है और 999 आपका सीरियल नंबर सबसे बड़ा है इस क्वेश्चन में, ठीक है। आपका यहाँ से क्वेश्चन नंबर 3 है। देखिए इसमें क्या कहा गया है, in how many centres was the examination conducted. देखिए आपको देखना है कि कितने सेंटर्स में एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है। सपोज ये मतलब कुछ यहाँ पे दिया गया है, आपको जो मतलब बताना है मतलब कितने सेंटर्स में एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ, ये मतलब कितने जो भी सेंटर्स होंगे, 10 होंगे, 15 होंगे, 5 होंगे, 4 होंगे, वही है। लेकिन आपको बॉक्स के हिसाब से यहाँ पे काउंट करना है। लेकिन आपको एक सेंटर कोड एक ही बार काउंट करना पड़ेगा, ये आपको याद रखना पड़ेगा। मतलब आपको अगर यहाँ पे सपोज आपका 63 है सेंटर कोड, ये आपको एक ही बार काउंट करना पड़ेगा। आप ये ऐसा नहीं कह सकते कि मतलब यहाँ पे 63 1 होगा, यहाँ पर भी 2 होगा, यहाँ पर 3 होगा, 4 होगा, 5 होगा, ऐसे नहीं चलेगा। आपको मतलब यहाँ पर क्या है 63 सेंटर कोड है, आपको ये एक ही बार काउंट करना पड़ेगा। यहाँ पर 35 है, ये आपको एक ही बार काउंट करना पड़ेगा। फिर जितनी भी बार ये इस टेबल में आएगा आपको इसको एक ही बार काउंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है इसमें। अब आपको क्या बताया गया है कि कितने सेंटर्स में एग्जामिनेशन कंडक्ट हुआ। देखिए आप मतलब ऐसे भी चल सकते हो, अगर मतलब आप ऐसे काउंट करोगे या आप ऐसे, एक सेकंड, आप इनको मतलब ऐसे काउंट करो लाइन बाय लाइन, या आप इनको ऐसे काउंट करो, या आप इनको मतलब कॉलम्स में काउंट करो, या आप इनको रोज़ में काउंट करो, आपकी मर्जी है। देखिए यहाँ पर हम इनको काउंट करते हैं ऐसे, मैं इनको मतलब कॉलम्स में काउंट करता हूँ, ठीक है। देखिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ 63 होगा मेरा एक, सब मतलब ये आया मेरा एक बार, 35 होगा मेरा दूसरा। देखिए यहाँ पर 63 फिर से आया, लेकिन इसको मैं काउंट नहीं करूँगा क्योंकि ये एक बार आया है पहले ही। 90 होगा तीसरा, और 61 होगा मेरा चौथा, और 54 होगा मेरा फिफ्थ, 54 35 जो इसके बाद यहाँ आता है। मतलब मैं इनको ऐसे ऐसे चाह रहा हूँ, मतलब मैं इनको ऐसे काउंट कर रहा हूँ, ठीक है। मैं इनको ऐसे काउंट कर रहा हूँ, आप कंफ्यूज नहीं होना। 54 मेरा आ गया यहाँ पर, 54 मेरा आ गया यहाँ पर, 35 यहाँ से फिर से आता है, लेकिन इसको मैं काउंट नहीं करूँगा क्योंकि पहले ही आया। 35 फिर से ये पहले आया, 63 भी आया है पहले ही, 63 63 35 पहले आया है, 93, हाँ यहाँ पर 93 जो है ये अभी नहीं आया था, इसको मैं यहाँ पर काउंट करूँगा। 35 आया है, 63 आया है। देखिए अब इनको आपको काउंट करना है कि ये कितने आ गए टोटल। देखिए 1 2 3 4 5 6, मतलब 6 सेंटर्स में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है। इसलिए मैंने आपको पहले बोला कि आपको एक सेंटर कोड एक ही बार काउंट करना होगा। आप इनको मतलब अगर ये मतलब सेंटर कोड अगर रिपीट हुआ है मतलब टेबल में, आपको काउंट नहीं करना है। तो यहाँ पर जो इसका आंसर आएगा फिर तो वो आपका रहेगा 6, मतलब 6 सेंटर्स में आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट हुआ है। तो बस मतलब यही है इसका बेसिक्स जो भी है। यहाँ पर मैंने आपको थोड़ा सा यहाँ पर समझाया है।
देखिए एक सेकंड, देखिए यहाँ पर मैंने आपको समझा है कि मतलब जो भी मतलब हम इंडिया में रहते हैं, जो हमारा मतलब कंट्री कोड आता है वो होता है मतलब +91। 91 हमारा क्या है, 91 हमारा है कंट्री कोड, ठीक है, ये हमारा रहा कंट्री कोड। उसके बाद जो हमारा मोबाइल नंबर होता है, मतलब जो हमारा मोबाइल नंबर किस कंट्री कोड में एनरोल्ड है, मतलब ये एनरोलमेंट नंबर, मतलब हमारा जो मोबाइल नंबर है ये किस कंट्री कोड में रहा। देखिए 91 हमारा मतलब इंडिया का कंट्री कोड हुआ, 9682 वाले मोबाइल नंबर है, फिर जो भी आएगा यहाँ पर 11111 ये आपका मोबाइल नंबर है, ये रहा है आपका एनरोल नंबर, ठीक है। और इसमें जो पहले दो के मैंने आपको बोला ये आपको रखना है, ये सेंटर कोड है, country code, pin code, left के दो, और जो ये यहाँ से आता है राइट, ये मैंने आपको पहले ही समझाया है। जो ऐसे ही मैंने आपको यहाँ पर भी समझाया है, मतलब जो गाड़ी का नंबर होता है, जो हमारा मतलब JK आता है जम्मू कश्मीर, ये मतलब ये हमारा स्टेट कोड है, ठीक है। लेफ्ट साइड में खाली दो आपको काउंट करने पड़े, JK हमारा रहा सेंटर कोड what ever जो भी होगा, और जो मतलब ये 03L2217 ये गाड़ी का नंबर है, जो इसका मतलब ये है कि ये जो गाड़ी का नंबर है ये किस स्टेट कोड में एनरोल्ड है, ठीक है। तो यहाँ से आपको समझ आया होगा आपको मतलब किस तरह से क्वेश्चन आएंगे इसमें, क्लासिफिकेशन ऑफ सेंटर कोड्स या Roll numbers. तो मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा आगे मतलब जो भी इन 4-5 टॉपिक्स बचते हैं इनको मैं ऐसे ही आपको एक ही वीडियो में कवर करूँगा, आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Thank you, अल्लाह हाफिज़।